हमस्कार सिल्क टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सत्यम आईए करते हैं खबरों की शुरुवात सबसे पहले नज़े डालते हैं आज की हेटलाइन्स पर बागलकुर में जमीन विवात को लेकर दो पक्षों के बीच वी चाकू बाजी दो की हुई मौत तीन की हालत कमभीर डियम प्रन अपकुमार ने जिले में चलाई जारी विकास योजनाओं की की समिक्षा कारी की धिमीगती पर जताई नाराजगी इंडिया कोश्ट पेमेंट मेंक में देड़ लाख लोगों का खुला खाता प्रधान डाग घर में बारक कडोल हुआ जमा इसमार्ट सीटी के तहट चल रहे विकास कारियों का विधायक ने किया निरक्षन कहा सरकारी फंड का हो रहा है बंदरबाट और जिले में नहीं थम रहा है रफ्तार का कहर नवगचिया में ट्रक ने बाइक सवार को मारी ठोकर मौके पर हुई मौत अब समचार विस्तार से भागलपूर के शबौर राजपूर गाउं में महज एक कठा जमीन को लेकर चल रहे विवाद में सौमवार की देर रात एक ही पक्च के आधा दर्जन लोगों पर दूसरे पक्च के लोगों ने चाकू से हमला कर दिया गटना में एक पक्च के तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए जिसके बाद सभी घायलों को इलाज के लिए मायगंज अस्पताल में भरती कराया गया जहां इलाज के दौरान बीबी बेबी और महम्मद इस्तियाक की मौत हो गई जबकि दो की गंभीर हालत को देखते वे उसे पटना रेफर कर दिया गया वहीं शबोर पुलीस ने तरित कारवाही करते वे घटना में शामिल तीन आरोपियों को गिरपतार कर लिया है घटना को लेकर मौतिक इस्तियाक के पिता महम्मद सहवाज ने बताया कि उसका बेटा सबोर कॉलेज में पढ़ाई करता था साथ ही एसी मेंटेनेंस की ट्रेनिंग भी ले रहा था सौमवार की साम वह मौटीन का क्वाइल लाने दुकान गया इसी दोरान पलोसी के घर जगड़ा हो रहा था जिसमें वह बीच बचाओ करने लगा तभी आरोपियों ने चाकू गोद कर उसकी हत्या कर दी यह सर नो बज़े रात में अपने दुकान से आये यह इसी का काम करते थे है यहां से गये जब घर में गये तो मुटर से किल लगा आई पहरा हनो करके यह गये दुकान मुटिन लाने के लिए मच्छर काटने वाला मुटिन लाने के तो वह पर चाकू बाजी हो रहा था ठैक तो जिसको चाकू जो मारा इसका अलरका को पिर पिर chiff दोनों से आगे जोट्की लबाएकि मारना पिन्हा सुरू कर दिया मारने पिन्गे से बाध यञे षूरी मार के निकाल के बाहर हो गिया बाहर होके फिर मेरा लड़का को मारा, फिर दूसरे लड़का को हमरा मारा, फिर एक टो चचरा भाय का बेटा को मारा, मौरते मौरते उस हम निकल के भाग गिया है। पहले कोई दुसमनी नहीं था। जिलादिकारी परनपकुमार ने परधान मंत्री आवास योजना, जलजीवन हर्याली, मनरेगा एवं आंगनबाली केंदर के तहट चल रहे कारियों की समिक्षा की डियम ने अधिकारियों से तमाम योजनाओं की प्रगती रिपोर्ट जानी और कारियों की धिमिगती पर नाराजगी जाहिर की समिक्षा बेटक में पैन, पोखर, तालाब, चेक, डेम योजनाओं को गुनवत्ता पुर्ण धंग से पूरा कराने का निर्देश दिया गया करने का निर्देश दिया है, डियम ने कहा कि काम नहीं करने वालों का मान दे काटा जाएगा और सुधार नहीं होने पर बर्खास्त भी किया जाएगा 17,85,000 मानप्स रिजन का लक्ष जिले में रखा गया है, जिसमें से 6,92,000 मानप्स रिजन हो चुका है जल जीवन हर्याली योजना में शभी कारिक्रम पदादिकारी को 15 जून तक पौधार ओपन के लिए गढधा तयार करने का निर्देश दिया गया इसके अलावा जीवीका को माश्क उपलब्ध कराने, सभी परिवार को माश्क एबं साबुन उपलब्ध कराने का निर्देश दियम ने दिया आई पी पी बी अपने ग्रहाकों को घर बैठे कई तरह की शेवाएं दे रहा है वहीं लॉकडाउन में एक तरफ जहां चारो तरफ मंदी चाई है और देश की अर्थवेवस्था चर्मरा गई है तो दूसरी तरफ अब डाक विभाग लोगों का खाता खोल कर कलोरों रूपे का लेंदेन कर रहा है बागलपूर की बात करें तो यहां के परधान डाक घर में लॉकडाउन की अवधी में 78 हजार खाता खोला गया वहीं परधान डाक घर के पोश्ट मास्टर सुनिल कुमार सुमन ने बताया कि डाक विभाग के प्रती अब लोगों में काफी विश्वास बन गया है जिसके परिणाम शवरूप 31 मई तक देड़ लाख लोगों ने IPPB में अपना एकाउंट खुलवाया है कम संसाधन में जनता की भी खाज करके जो बैंक तक नहीं पहुँच पा रहे हैं बैंक के एक ओंग से भी पैसा निकाल करके जो हम उन्हें दे रहे हैं तो उससे हम लोगों की खोई ही पहचान फिर जागित हो गई और मैक्सिमम जो हम लोगों पर पिश्वास की बात थी वो भी पिश्वास जगा लोगों की बीच में इसे लगता है कि लॉक्टाउन के समय में जितने भारत सरकार का ताज बिभाग इतना अपने खोई हुए चीज को प्राप्त गया साइध ही कोई की पाट इसा पास सका होगा इधर इंडिया पोस्ट पेमेंट बेंक के सहायक प्रबंदक नवनीत कुमार और पिंटु कुमार ने बताया कि भागलपुर में IPPB में खाता खोलने की शुरुवात सितंबर 2018 से हुई थी लेकिन तब खाता खुलवाने बहुत कम लोग आते थे वहीं नवनीत कुमार ने कहा कि देर लाग खाते में 12 कडोल की रासी लोगों ने जमा की है जबकि सरकार ने इन खातों में DBT के जर्ये 8 कडोर रुपे का लाव ग्रहकों को दिया है वहीं लॉकडाउन में जब बैंकों के दरवाजे बंद थे तब डाग घर में लोगों का खाता खोला जा रहा था जब से हमारा बैंक लॉंच हुआ इंडिया पोस्विमेंट बैंक भागलपूर में तब से लेके अभी तक डेर लाग करीव एकाउन फुल चुका है पूरे जिले में जब से लोगडाउन फुरू हुआ है 24 मार्च से लेके कल तक का डाटा हमारे पास है कड़ीब आठतर हजार एकाउन फिर भागलपूर में खुला है जब से लेके अभी तरफ सरकार ने आर्थिक लाव लेने के लिए बैंक एकाउन को जरूरी कर दिया है लोगडाउन की अवधी तक भागलपूर परधान डागघर में परती दिन 4-500 लोगों का खाता खोला गया इसमें 90 परतीसत महिलाओं का खाता खोला गया अभी डागघर में परती दिन खाता खोलवाने के लिए लोगों की भीड उमड रही है और यही भीड डाग विभाग का लोगों में बनाया गया तूट विस्वास का संकेत दे रहा है लोगडाउन में एक तरफ सरकारी कारियाले बंद थे बैंक बंद थे लेकिन दूसी तरफ पोस्ट आपिस में लोगों का खाता खोला गया और यह जो भीड आप हमारे पीछे देख रहे हैं यह बिस्वास की भीड है लोगों का सरकारी कारियाले में सरकारी जो सिस्टेम में उस पर लोगडाउन में बिस्वास भडा है और यहां भागलपूर के परदान ढागर में हजारों की संख्या में लोगों का खाता खोला गया और केबल लॉक्डाउन की बात करें तो लॉक्डाउन में यहां कुल 78,000 खाते खोले गए हैं और जो खाता खोलने की जो रफतार है वो बिलकुल तेज है और लगातार यहां लोगों का खाता खोला जा रहा है और जब डाग भी भाग के अधिकारियों से हमारी बात हुई तो उन्होंने कहा कि लोगों को जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है लोगों का खाता लगातार खुला जाएगा अपने सहयोगी कैमरा परसंस सुमीत के साथ सेदिनामुदिन सिल्क टीवी भागलपूर भागलपूर स्मार्ट सिटी योजना के तहत हो रहे विकास कारियों का मंगलवार को नगर विधायक अजीत सर्मा ने निरक्षन किया वहीं समीती से जुड़े लोगों ने विधायक को हाइकोट में दाखिल याचिका की जानकारी दी और बताया कि जिलापरसासन के उदासीन रवईये के कारण विकास कारी में काफी अनीमेत ताब अरती जा रही है वहीं विधायक अजीत सर्मा ने खेल मैदान, इस्टेशन कलब, चाइल्ड प्ले सेंटर, एथलेटिक्स मैदान समयत सेंडिस कंपाउंड में चल रहे विकास कारियों का घूम घूम कर निरक्षन किया वहीं सेंडिस समीती के कोसा अध्यक्ष अमर गोयंका और रवी कुमार ने कहा कि हाई कोट के निर्देश के बाद भी जिलापरसासन मॉनेटरिंग कमिटी को कोई जानकारी नहीं दे रहा है निरक्षन के दौरान कॉंग्रेस महानगर अध्यक्ष सहवाड 21 के पारसत संजे कुमार सिना रवींदर नाथ यादव ओम परकास उपाध्याय समेत कई लोग मौजूद थे किसी को जानकारी नहीं क्या हो रहा है बीच में स्विंग फूल लोग से क्रिकेट मैदान के अंदर बना रहे थे फिर सभी एसोशन लोग मुझे भी बात किए डियम से बात कि फिर वह बाहर बनेगा एक प्लैनिंग जो होना चाहिए सब्सक्राइब में क्या होना चाहिए सम प्लैनिंग अजैए नहीं आहां नौकरी और जानते हैं कि दो-3 साल में चला जाना है लेकिन यह जो सेंसराल है उनको पदानिये भागलपूर जिला, के जनता का दिल अपर सर इसका कोई प्लेनिंग नहीं है हम लोग समीती के लोग आज बरसों से इसमें लगे वे हैं और इस मैदान में जो हजारों दुकाने बन रही थी उस अतिक्रमन को हटाने में हम लोग हाई कोट में रीट फाइल करके जनी थे आचिका में हम लोगों ने इस पर से जो है ने से जब तक पिटिशनर नहीं आएंगे हम इसको नहीं सुनेंगे मेरी समीती लगातार इस प्रयास में लगी रहती है कि सेंडिस का डिवलप्मेंट कैसे हो और हमारी समीती आज से नहीं बहुत दिनों से लगी हुई है हाई कोट का आदेश क्या हम लोग पालन कर रहे हैं और कलवार की सुभध तेज रफ्तार और नियंत्री ट्रक ने बाइक को टक्कर मार दिया गटना में बाइक पर सबार व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई मौत है की पहचान प्रवत्ता थाना छेतर के रागोपुर निवासी पंचलाल साहनी के रूप में हुई है गटना को लेकर बताया जा रहा है कि मौतर सैकिल से कटिहार जा रहा था इसी दौरान ट्रक वोलेरों को ओबर टेक कर रहा था तभी सामने बाइक आ गई और ट्रक ने टककर मार दिया वहीं हाथसे के बाद घटना स्थल पर लोगों की भील उमल पड़ी वहीं घटना की सूचना मिलते ही नवगचिया पुलिस मौके पर पहुंची और शब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए अनुमंडल अस्पताल भेज दिया भागलपूर माया नवे कोरोना संक्रमीत मरीजों की पुष्टी हो चुकी है जिसमें से करीब 60 मरीज स्वस्थो कर घर जा चुके हैं मंगलवार को स्वास्त विभाग के पहले कोरोना अपडेट में भागलपूर के 7 मरीज समेत 104 कोरोना पोजिटीव मरीज की पुष्टी हुई इसके साथ ही बिहार में कोरोना पोजिटीव मरीज की संखिया 4 हज़ार के आकड़े को पार कर गई हलाकि बिहार में कोरोना संक्रमीत हुए 1700 से अधीक मरीज स्वस्थो चुके हैं जबकि 23 मरीजों की मौत हो चुकी है वहीं तेस में कोरोना संक्रमीतों का आकड़ा 2 लाग के करीब पहु वार्ड में 90 से अधीक मरीज अभी भरती हैं जबकि TTC COVID Center में 26 कुरोना पोजिटीव मरीजों को भरती कराया गया है वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद मन की उदासी, नस, सिर्दर्द, हिस्टीरिया, पागलपन, मिर्गी, अनिंद्रा, शेक्स रोग एवं नशा जैसे पुरानी शराब, गांजा, भांग, ड्रक्स एवं किसी भी प्रकार के पुराने नशे के इलाज हीतु शंपर्क करे भागलपूर इस्थित आनंद क्लिनिक, जो कलसंटेंट निरो साइकाटरिस्ट, सेक्सोलोजिस्ट, डी एडिक्सन थेरेपिस्ट के मसहूर डॉक्टर, रिशी आनंद की देख रिख में किया जाता है अत्याधुनिक सुविधाओ से लैस इस अस्पताल में EEG, ECT एवं MBT के साथ-साथ मरीजों के भरती हेतु 24 घंटे AC, नान-AC, जेनरल एवं स्पेशल वार्ड की सुविधाएं उपलब्ध है आनंद क्लेनिक, लाजपत पार्क, घंटाघर के उत्तर, मोक्षदा स्कुल के समीप, मशाकचक, भागलपूर, बिहार Lifeline CT Scan and Digital X-ray डॉक्टर शशिकर, MD, Radio Diagnosis द्वारा संचालित Lifeline CT Scan and Digital X-ray में अत्यादुनिक तक्नीक से सभी परकार के Radio Diagnosis की सुविधा पिछले 8 साल से उपलब्ध है भागलपूर का पहला Digital 1.5 टेसला Whole Body MRI Scan Multi-Slices Whole Body CT Scan अत्यादुनिक Ultrasound Machine से 2D, 3D, 4D Color Doppler Ultrasound Guided पाने निकालना अत्वा Pregnancy का Level 1 या Level 2 की जाँच की सुविधा Digital X-ray से सामान X-ray के साथ-साथ IVP, RGU, HSG की जाँच Digital Dental X-ray से पूरे जबडे का OPG अत्यादुनिक Pathology की वेश्था, खोन, पेशाब, आदी जाच के लिए बाहर जाने की ज़रुरत नहीं हवादार प्रतिक छाले एवं सुद्ध पेजल के वेश्था कोरोना संक्रमन के प्रती सचेत वा सुरक्षित वेश्था Lifeline CT Scan and Digital X-ray का रिपोर्ट सभी बड़े अस्पतालों वा डॉक्टरों द्वारा मानने है Lifeline CT Scan and Digital X-ray क्या आपको कान, नाग या गले में कोई समस्या है जैसे कान बहना, सुनने में परिशानी, कान में दड़, गले की खरास, गले में दड़, थाराइड, नाग का मांस बढ़ना या एलर्जी इत्यादी है तो समस्या के निदान है तू आपके शहर में विश्व अस्त्रय अस्पताल, एडवांस E&T होस्पिटल, जिसमें अतिया अधुलिक उपकर्णो द्वारा उप्चार, डॉक्टर ह. एचाई फारुक की देखरेग में खिया जाता है डिजिटल एक्सरे एमब कम्प्लीट ओडियो लॉजिकल प्रोफाइल की विवस्था साउंड प्रूफ परिवेश में बेरा ओटो एकॉस्टिक इमिशन टेंपॉनोमेट्री जांच की जाती है और हाँ एक दिन के बच्चे की भी सुनाई का आगलन किया जा सकता है बिना तारवाली कान के अंदर लगने वाली सुक्ष में देशी विदेशी सुनाई की मशीन भी उपलब्ध है विदेशी मशीनों से सुसरजीत ओपरेशन थेटर तथा पेसेंट के रहने के लिए एसी नौन एसी जेनरल वार्ड उपलब्ध है चमपान नाला पूल के निकट चमपान अगर भागल पूल चिते समय तीशू पेपर का स्तेमाल करें और वो यूज किया वा तीशू पेपर तुरंट धकन दार कशे के दब्बे में फेक दें कहीं भी जाए तो माक्स लगा के जाए किसी को खांसी, सर्दी या सांस लेने में प्राब्लम हो तो उससे एक मीटर की दूरी बनाए रखे अपने गंदे हाथ आख नाख मूं में ना सटाए आपको ये छोटी-छोटी साफ धानी आपको बहुत कामा सकती है ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है बढ़ते हैं अगली खवर की ओर लॉक्डाउन में फसे प्रवासियों एवं छात्रों को स्रमिक स्पेसल ट्रेन से ग्री राज जिलाने का सिलसिला लगतार जारी है इसी कली में गोवा के मटगामा से प्रवासियों को लेकर स्रमिक स्पेसल ट्रेन मंगलवार को भागलपूर पहुची ट्रेन के भागलपूर जैकसन पहुचने के बाद कतारबद तरीके से सभी प्रवासियों का thermal screening किया गया इसके बाद अलपहार एवं पानी देने के बाद सभी प्रवासियों को सोसल डिश्टेंसिंग का पालन कराते वे कॉरंटाइन सेंटर जाने के लिए बसों तक पहुचाया गया बता दें कि दूसरे राजियों से आए परवासियों को 21 दिनों तक कोरंटाइन सेंटर में रखा जा रहा है ताकि कोरोना वाइरस का चैन तोड़ा जा सके वैश्विक महामारी कोरोना वाइरस से बचाओ के लिए नगर निगम परसासन ने थर्मल स्क्रिनिंग की वेवस्था की है अब नगर निगम कारियाले जाने वाले सभी कर्मियों के साथ आम लोगों की भी जाच की जाएगी मंगलवार को निगम की सुरक्षा में तैनात जवानों ने कई लोगों की जाच कारियाले में परवेस करने से पुर्व की वहीं उपनगर आयुक्त सत्यांद परसाद वर्मा ने कहा कि निगम के द्वारा पांच थर्मल मसीन खरीदा गया है जो निगम के चार जोनल आफिस सिकंदरपूर, ततारपूर, मानिक सरकार और नातनगर में दिया जाएगा नगर निगम के उपनगर आयुक्त ने कहा कि निगम के सभी कारियाले में परवेस करने से पुर्व अधिकारी, कर्मी और आम लोगों की पहले थर्मल स्क्रीणिंग की जाएगी इसके बाद तापमान समानी आने पर उन्हें परवेस करने दिया जाएगा उसके फीवर को माप करके पता लगा पहेंगे कि ये आदमी जो मेरे कारेले मा रहा है वास्तों में वह कोबीड-19 के प्रकोप से कहीं गरसित तो नहीं है तो ये जदी इसका फीवर उपर आता है तो हम लोग वहीं रोग देंगे चेक पॉइंट और उसको हम लोग क्वारें बिहार में लगतार बढ़ रही आपराधिक घटनाओं को लेकर भागपा की ओर से मंगलवार को राजवियापी धरना कारिक्रम का आयोजन किया गया भागलपूर के भीकनपूर भागपा कारियाले में जिला सचिब सुधिर शर्मा के नित्रित में एक दिवसिया धरना दिय इस दोरान सोसल डिश्टेंसिंग का पालन करते वे भागपा कारिकरताओं ने राज सरकार को बढ़ती अपराधिक घटनाओं का जिम्मेदार बताया सुधिर शर्मा ने कहा कि लॉकडाउन के दोरान राज्ज में काफी अपराध बढ़ा है राजनितिक संरक्षन के कारण अपराधियों का होशला बढ़ता ही जा रहा है दबंगों के द्वारा कमजोर गरीब एवम दलितों को प्रतालित किया जाता है जिसको रोकने में शरकार पूरी तरह से बिफल साबित हुई है इसके अलाबा भागपा कारीकरताओं ने कहा कि शरकार अविलंग अपराधिक घटनाओं पर रोक लगाए और अपराध में शामिल दोसियों पर सक्त कारवाई करे इस मौके पर मनोहर शर्मा, गोपाल राय, मुस्ताथ, प्रमोध यादब समित कई भागपा कारीकरता मौजूद थे और महिलाओं पर जुल्म किया जा रहा है, उस पर हत्या, अपहरन, बलाका जैसी घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है बिहार में शराब बंदी कानून लागू है, इसके बाब जूद आए दिन शराब तसकरी से जुला मामला शामने आता रहता है और लोग चोरी चुपे शराब की खरीद विक्री कर अवैद कमाई करने में लगे हैं लेकिन जब सरकार के कानून का सरकारी कर्मी ही धज्जी उडाने लगे, तो आम लोगों से कानून का पालन कौन करवाएगा ताजा मामला बाका के फुली डुमर प्रात्मिक स्वास्त केंदर से जुडा है रविबार को पीची के चिकित्सक डॉक्टर आलम एवम एम्बूलेंस चालक सीफिन कुमार की शराब एवम नमकीन के साथ तस्वीर वाइरल हुई मामले को लेकर चिकित्सा प्रवारी संजीब कुमार सिंग ने कहा कि मीडिया के माध्यम से अस्पताल में शराब पीने की जानकारी मिली है और यह शराब बंदी के खिलाफ है उन्होंने कहा कि मामले की जाचकर दोशियों पर कानूनी कारवाई की जाएगी बाका के अमरपूर रेफरार अस्पताल परीसर में मंगलवार की सुभा आग्यात शब मिलने शे अस्पताल में संसनी फैल गई वहीं अस्पताल परीसर में शब मिलने की जानकारी मिलते ही मुखी चिकित्सा पदादिकारी ने गटना की सूचना अमरपूर थाने को दी जिसके बाद मौके पर पहुँची अमरपूर पुलीश ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया वहीं अस्पताल में कारीरत गार्ड ने बताया कि पिछले दस दिनों से मृतक वेक्ती अस्पताल परीसर में ही रह रहा था हलांकि वेक्ती की मौत कैसे वी या जाच का वीशे बना हुआ है फिलाल अस्पताल परवंदन पूरे मामले पर कुछ भी बोलने से बच रहा है तिलकामान जी भागलपूर विश्विद्याले के शोद साखा में कारीरत प्रशाखा पदादिकारी रभी भूसन परसाद के निधन पर मंगलवार को सिंडिकेट हॉल में शोक शबाका आयोजन किया गया वहीं रभी भूसन परसाद के निधन पर परभारी कुलपती डॉक्टर अजय कुमार सिंग, रजिश्टार करनल अरुन कुमार सिंग, डी-एश डबलू डॉक्टर राम परवेश शिंग, प्यारो डॉक्टर दीपक कुमार दिनकर समेथ सभी पदादिकारी और विस्विद बागलकुर में जमीन विवाद को लेकर दो पक्षों के बीच वी चाकू बाजी, दो की हुई मौत, तीन की हालत कमभीर डियमप्रण अपकुमार ने जिले में चलाई जारी विकास योजनाओं की की समिक्षा, कारी की धिमीगती पर जताई नाराजगी इंडिया कोश्ट पेमेंट मेंक में देड़ लाख लोगों का खुला खाता, प्रधान डाग घर में बारक कडोल हुआ जमा इस्मार्ट सीटी के तहट चल रहे विकास कारियों का विधायक ने किया निरक्षन, कहा सरकारी फंड का हो रहा है बंदरबाट और जिले में नहीं थम रहा है रफतार का कहर, नवगचिया में ट्रक ने बाइक सवार को मारी ठोकर मौके पर हुई मौत फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही, नमस्कार